Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी के अपने इस YouTube चैनल जीवन जीने की कला में। आइए आज के एपिसोड को स्टार्ट करते हैं और जानते हैं गर्मियों के दिनों में अक्सर जब खाना बच जाता है या सर्दियों में भी, तो हम सभी उसे पुनः गर्म करके खाते हैं। लेकिन कुछ एक ऐसे खाद्य पदार्थ होते हैं जिन्हें दोबारा गर्म नहीं करना चाहिए। दोबारा खा तो सकते हैं आप, खाइए, लेकिन गर्म नहीं करना चाहिए, अन्यथा नुकसानदायक होता है। कैसे नुकसानदायक होता है, आइए जानते हैं इस एपिसोड के माध्यम से। सबसे पहले चावल को लेते हैं। जी हाँ, चावल को पकाने पर बेसिलस सेरियस बैक्टीरिया पैदा होते हैं। क्या होता है अगर आप इसे खाएंगे तो दोबारा गर्म करके, दोबारा गर्म करके खाने से चावल में मौजूद बैक्टीरिया की संख्या दुगनी हो जाएगी, जिससे आपको डायरिया की शिकायत हो सकती है। इसीलिए चावल को दोबारा गर्म करके नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा आलू, जी हाँ, गर्म करने के बाद ठंडा करने के दौरान इसमें बोटुलिज्म बैक्टीरिया पनपने लगते हैं। अब अगर आप ऐसे में इसे खाते हैं तो दोबारा गर्म करके खाने पर बैक्टीरिया की संख्या बढ़ जाएगी, जिससे फूड पॉइजनिंग की शिकायत आपको होगी। तो इसलिए आप दोबारा आलू को भी गर्म करके ना खाएं। इसके अलावा चाय, जी हाँ, इसमें टैनिक एसिड होता है, जिससे बॉडी में टॉक्सिन्स बनने लगते हैं। अगर आप इसे दोबारा गर्म करते हैं तो एसिड की मात्रा और बढ़ जाती है, जिससे लीवर की प्रॉब्लम आपको होनी तय हो जाती है। इसके अलावा पालक, जी हाँ, इसमें नाइट्रेट्स पाया जाता है जो कि अधिक मात्रा में होता है। इसके बाद जब आप इसे दोबारा गर्म करते हैं तो नाइट्रेट कार्सिनोजेनिक में बदल जाता है, जिससे टॉक्सिन्स पैदा होते हैं और ये हमारी बॉडी के लिए बहुत नुकसानदायक हो जाते हैं। इसके अलावा चुकंदर, जी हाँ, इसमें नाइट्रेट्स अधिक मात्रा में होते हैं और जब आप इसे दोबारा गर्म करते हैं तो बॉडी में टॉक्सिन्स पैदा होंगे और कई बीमारियों की संभावना बढ़ जाएगी। इसीलिए कभी भी इसे दोबारा गर्म करके नहीं खाना चाहिए। या फिर कुकिंग ऑयल, जी हाँ, इसमें एल्डिहाइड्स होते हैं जो कि अगर आप इसे दोबारा गर्म करते हैं तो टॉक्सिन्स पैदा होने लग जाते हैं इसमें, जिससे कैंसर के चांस बढ़ जाते हैं। इसीलिए आपको कभी भी कुकिंग ऑयल को दोबारा नहीं खाना चाहिए। और बार-बार जो हम आप सभी को मना करते हैं कि बाहर का खाना न खाएं, इसमें मुख्य वजह एक ये भी होती है, क्योंकि बाहर जब भी आप खाना खाने जाते हैं तो एक ही ऑयल में आप देखेंगे पूरे दिन वो बनाते रहते हैं, दोबारा गर्म कर करके फिर अगले दिन उसके अगले दिन भी उसी ऑयल में गर्म करके निकालते रहते हैं। समोसा हो या कोई भी फास्ट फूड हो, जिसकी वजह से अगर आप उसका सेवन करते हैं तो बहुत भारी नुकसान उठाना पड़ता है। इसीलिए बाहर के खाने को अवॉइड करना चाहिए। आपको फास्ट फूड भी खाना हो तो जितना ज़्यादा पॉसिबल हो आप घर पर बनाएं तो ज़्यादा अच्छा है।
अब आइए बात करते हैं, जानते हैं किसी भी प्रकार के नॉनवेज को नहीं खाना चाहिए दोबारा गर्म करके, क्योंकि उसका प्रोटीन कंपोजिशन बदल जाता है, जिससे कि आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम होनी तय हो जाती है। इसीलिए किसी भी प्रकार का अगर आप नॉनवेज का सेवन करते हैं तो सबसे पहले तो ना करें तो बेहतर है आपके स्वास्थ्य के लिए। इसके लिए हमने अलग एपिसोड बनाया हुआ है इस पर पूर्णतः चर्चा के लिए। लेकिन अगर आप खाते हैं तो इसको दोबारा गर्म करके कम से कम कभी भी नहीं खाना चाहिए। इसके अलावा मशरूम, जी हाँ, इसमें प्रोटीन की मात्रा अधिक होती है और जब आप इसे दोबारा गर्म करके खाते हैं तो प्रोटीन का कंपोजिशन बदल जाता है। इससे खाने में डाइजेशन की प्रॉब्लम होती है और हार्ट की प्रॉब्लम इससे बढ़ती है, इसीलिए इसे दोबारा गर्म करके नहीं खाना चाहिए। तो ये कुछ एक ऐसे खाद्य पदार्थ हैं जिनको दोबारा गर्म करके कभी भी नहीं खाना चाहिए। तो ये आज की जानकारी रही आप सभी के लिए, जो कि दोबारा गर्म करके नहीं खाए जाने वाले खाद्य पदार्थों से रिलेटेड रही। आप सभी के मन में अब कोई भी स्वास्थ्य संबंधी सवाल है तो वो हमें लिख भेजें, हम उन टॉपिक्स पर आप सभी के लिए वीडियो ज़रूर बनाएंगे। मिलते हैं अब आप सभी से एक नए एपिसोड में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।